हेलो दोस्तों, HindiMirror पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो का जो हम कंटेंट लेकर आए हैं, हेमवती नंदन बहुगुणा यूनिवर्सिटी के जो है एग्ज़ामिनेशन शेड्यूल रिलीज हो चुका है स्टूडेंट्स के लिए और उनके एग्ज़ाम जो होने हैं सेमेस्टर के, तो वो 18 तारीख से शुरू हैं ट्यूसडे से। तो चलिए देखते हैं। कल भी मैंने एक वीडियो आपको प्रोवाइड कराई थी और उसमें बीबीए और आपका जो है बीबीए के अलावा उसमें बीए ऑनर्स की मैंने डेट शीट आपको दिखाई थी। अब कुछ और क्लासेस की डेट शीट मैं लेकर आई हूँ जो HNB से रिलेटेड है। देखिए कितने क्लासेस के एग्ज़ाम की डेट शीट यहाँ पर दिखाई गई है। इसमें साथ में जो कल आपको प्रोवाइड कराई गई थी B B A, B, B, B A honours की, उसके बारे में भी जानकारी है। और चलिए देखते हैं, पूरी वीडियो ज़रूर देखें, हो सकता है आपके भी एग्ज़ाम आ चुके हों। चलिए देखते हैं हेमवती नंदन बहुगुणा का जो शेड्यूल निकल कर आ रहा है आपका एग्ज़ामिनेशन का। तो सबसे पहले एमसीए थर्ड सेमेस्टर का एग्ज़ाम है। 18 से आपके सब्जेक्ट यहाँ पर हैं, इसको आप देख सकते हैं, सारे सब्जेक्ट यहाँ पर दिए गए हैं। और 18 से लेकर 27 तक आपके चलेंगे एग्ज़ाम और टाइमिंग रहेगा आपका 11 से 1। पेपर आपका होगा 2 घंटे का। 2 घंटे का मतलब कि अभी क्वेश्चंस बन रहे हैं बच्चों के कि मैडम एमसीक्यू बेस आएगा या सब्जेक्टिव आएगा, तो आपका एक पेपर जो आएगा सब्जेक्टिव ही आएगा, क्योंकि अगर 1 घंटे का पेपर होता तो एमसीक्यू बेस बनता, अब 2 घंटे का है तो ये 100% जो है सब्जेक्टिव ही बनेगा। हाँ, ऐसा हो सकता है कि क्वेश्चंस कुछ आपके शॉर्ट हो जाएं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं 11 से 1 में और कौन से क्लास का एग्ज़ाम जा रहा है। एमसीए फिफ्थ सेमेस्टर, ठीक है, टाइम अपना नोट कर लीजिए। क्लासेस कौन कौन सी क्लासेस के आपको दिखाए जा रहे हैं यहाँ पर। इनके चलेंगे 19 से, इनका 18 से शुरू नहीं है, इनका 19 से लेकर 29 तक है और वेडनेसडे से लेकर सैटरडे तक है। यहाँ अपने आप पेपर चेक कर सकते हैं कि आपके कौन-कौन से पेपर हैं जो आपके होने हैं, ठीक है। अब आते हैं MBA third semester. MBA third semester का भी टाइम 11 से 1 ही रहेगा और इनके एग्ज़ाम 18 से शुरू होंगे। 18 से लेकर इनके एग्ज़ाम चलने हैं 29 तक, ठीक है। तो इनके पेपर होने हैं 1 2 3 4 5 6, 6 पेपर आपके होने हैं। ट्यूसडे से लेकर सैटरडे तक आपके एग्ज़ाम चलेंगे। ये बीच में आपका संडे भी पड़ेगा और आपके सारे पेपर के नाम यहाँ दिए गए हैं, तो इनको आप चेक कर लीजिए, वीडियो को पोस्ट कर लीजिए या फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए आप ये देखते हैं अब आगे क्या है। एमबीए, एमबीए का tourism and travel management third semester का है एग्ज़ाम।
ध्यान से सुन लीजिए किसका एग्ज़ाम है एमबीए में। एमबीए में जो है थर्ड सेमेस्टर थर्ड सेमेस्टर के जो स्टूडेंट हैं, जिनके पास टूरिज़्म एंड ट्रैवल मैनेजमेंट का सब्जेक्ट है, उनका भी 11 से एक एग्ज़ाम होगा और उनके 18 से लेकर जो एग्ज़ाम चलेंगे, वह चलेंगे 29 तक, ठीक है। 29 तक जो है आपके एग्ज़ाम यहाँ पर देख लीजिए, इन्होंने सारा यहाँ पर दिया है और साथ में इन्होंने बीच में डाला है मार्केटिंग मैनेजमेंट ग्रुप, ठीक है। ट्रैवल मैनेजमेंट ऊपर आ गया आपका, फिर नीचे आया है आपका मार्केटिंग मैनेजमेंट ग्रुप, उसके बाद नीचे भी इन्होंने थोड़ा सा अलग से कुछ दिया है आपके लिए, ये हेडलाइन बनाकर देख लीजिए। फाइनेंशियल मैनेजमेंट इन ग्रुप ग्रुप और एचआरएम ग्रुप के वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट, यहाँ पर इनके आपके पेपर हैं, इनको आप चेक कर लीजिए, या आपका पड़ेगा सैटरडे में। अब देखते हैं आगे, आगे फिर है आपका M A M A yogic science third semester का, जो कि C B S C C B C S से है। तो देख लीजिए योगिक साइंस से जिन्होंने फिल किया हुआ है एम ए थर्ड सेमेस्टर, उनके भी एग्ज़ाम है और इनका टाइम भी 11 से 1 ही रहेगा, ठीक है। यहाँ आप टाइमिंग भी देखते चलिए कि आपका टाइमिंग क्या रहेगा। स्क्रीनशॉट ले लीजिए इस डेट शीट का अपनी और तैयारी शुरू की कर दीजिए अपनी। 19 से लेकर 29 तक आपका एग्ज़ाम है और पेपर के नाम यहाँ पर आपके दिए गए हैं, इनको आप पेन से अपनी कॉपी पर नोट डाउन कर सकते हैं, नोटबुक पर इनको नोट डाउन कर लीजिए या फिर इनको फ़ोन में सेव करके रख लीजिए। अब आगे देखते हैं बीएससी इन योगिक साइंस थर्ड सेमेस्टर का है, ये भी अलेवन से वन तक होगा और इसका टाइमिंग तो मैंने आपको बता दिया है, डेट is रो रहेंगी 19 से लेकर 29 तक रहेंगी और वेडनेसडे से लेकर सैटरडे तक आपके एग्ज़ाम चलेंगे बीएससी इन योगिक साइंस के, ठीक है, थर्ड सेमेस्टर के। और आपके पेपर के नाम यहाँ पर हैं, चेक कर लीजिए सब पेपर्स कौन-कौन सी डेट में पढ़ रहे हैं। अब आते हैं बीएससी इन योगिक साइंस ही है लेकिन फिफ्थ सेमेस्टर का है, सेम ही है सब्जेक्ट लेकिन सेमेस्टर चेंज है, टाइमिंग लेकिन यहाँ पर चेंज हो चुका है फिफ्थ सेमेस्टर का। फिफ्थ सेमेस्टर का जो एग्ज़ाम होगा वह दो से चार बजे होगा, यानी कि शाम की शिफ्ट में होगा, इवनिंग में। और आपका एग्ज़ाम शुरू होंगे 18 से और 27 तक चलेंगे। डेट यहाँ पर मेंशन है, डे यहाँ पर मेंशन है और साथ में पेपर भी यहाँ पर इन्होंने दिए हैं। सब पेपर्स को अच्छे से मिलान कर लीजिए, कोई पेपर आपका ऐसा तो नहीं जो छूट चुका है। चलिए आगे देखते हैं B H M. B H M fifth semester आपका होगा ग्यारह से एक। यहाँ पर टाइमिंग चेंज है फिफ्थ सेमेस्टर का। यहाँ पर जो फिफ्थ सेमेस्टर का टाइमिंग है वो है दो से चार, लेकिन बी एच एम के लिए टाइमिंग वही है ग्यारह से एक, लेकिन अट्ठारह से शुरू होकर आपके ट्वेंटी फोर में ख़त्म हो जाएंगे, क्योंकि आपके पेपर हैं सिर्फ चार, तो ये चारों पेपर आपके ट्यूसडे, थर्सडे, फिर सैटरडे और मंडे, ठीक है, बीच में आपको गैप भी मिला है।
नेक्स्ट देखते हैं P H M seventh semester, ठीक है, इनका टाइमिंग रहेगा दो से चार और उन्नीस से लेकर सत्ताईस तक आपका एग्ज़ाम होंगे और यहाँ पर डे हैं। यहाँ पर आपके सब पेपर के नेम मेंशन हैं, इनको आप चेक कर लीजिए कौन कौन सा पेपर आपका कौन कौन सी डेट में है, ठीक है। अब आते हैं आपका integrated fifth year, integrated fifth year MSc biotechnology third semester, ठीक है। यहाँ पर आपका एग्ज़ाम होगा 18 से लेकर ये आपका 24 तक और पेपर यहाँ मेंशन है, इनको अच्छे से चेक कर लीजिए। टाइमिंग आपका रहेगा 11 से 1। फिर आते हैं इंटीग्रेटेड आपके फिफ्थ ईयर के जो बच्चे हैं एमएससी बायोटेक्नोलॉजी फिफ्थ सेमेस्टर, यहाँ पर है थर्ड सेमेस्टर, यहाँ पर है फिफ्थ सेमेस्टर, तो यहाँ पर 11 से 1 आपका पेपर का टाइम रहेगा। फिर है fifth semester MSc biotechnology civil seventh semester, ठीक है, सब ये पेपर बायोटेक्नोलॉजी के हैं, लेकिन third semester, fifth semester, seventh semester, उसके बाद यहाँ पर नाइन्थ सेमेस्टर, सबका टाइमिंग जो है इन्होंने एक ही रखा है 11 से 1, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट पर BA honours journalism and mass communication third semester, ये मैं आपको कल की वीडियो में समझा चुकी थी कि आपका एग्ज़ाम है, ये हम कल ही आपको बता चुके थे। अब आते हैं बीए ऑनर्स फिफ्थ सेमेस्टर, कल हमने आपको थर्ड सेमेस्टर के बारे में बताया था, फिफ्थ सेमेस्टर का भी एग्ज़ाम है तो चेक कर लीजिए, आपका दो से चार रहेगा। ये आपके पेपर के नाम है और नाइनटीन से लेकर ट्वेंटी सेवन तक आपका ये चलेगा। अब आते हैं आगे M B A F M third semester, ठीक है, पेपर 18 से लेकर 29 तक चलेंगे। पेपर के नाम यहाँ पर इंक्लूड हैं, इनको चेक कर लीजिए। टाइमिंग रहेगा आपका 11 से 1। फिर है M B A I B, जो M B A I B से कर रहे हैं थर्ड सेमेस्टर के जो स्टूडेंट हैं उनका 18 से लेकर 29 तक चलेगा। यहाँ पेपर के नाम मेंशन है, इनको आप चेक कर लीजिए। नेक्स्ट है आपका B B A third semester, 11 से 1 आपका टाइम रहेगा, 18 से लेकर 27 तक, और यहाँ पर आपके पेपर मेंशन है, चेक कर लीजिए। नेक्स्ट है B B A fifth semester, fifth semester का भी टाइमिंग 11 से 1 रहेगा। 19 से लेकर आपके जो एग्ज़ाम बहुत लंबे जाने वाले हैं, आपको 7 तारीख तक एग्ज़ाम देने हैं क्योंकि आपके पेपर बहुत सारे हैं। यहाँ पर देख लीजिए आपके इतने सारे पेपर के नाम मेंशन हैं, इनको आप चेक कर लीजिए, एक बार मिला लीजिए। फिर है M B A H R M third semester, आपका 11 से 1, 19 से लेकर आपका, आपका चलेगा फरवरी, 1 फरवरी तक आपके एग्ज़ाम चलेंगे। फिर यहाँ पर 18 जनवरी से बी फार्मा के थर्ड सेमेस्टर 24 जनवरी तक चलेंगे और ये थर्ड सेमेस्टर का है, ठीक है। फिर इसके बाद बी फार्म B pharm third semester fifth semester का है, ठीक है। पीसीआई से जो हैं, पीसीआई से हैं और इनका टाइमिंग ग्यारह से एक रहेगा, नाइनटीन से लेकर ट्वेंटी जनवरी तक चलेगा। उसके बाद बी फार्म सेवन्थ सेमेस्टर के हैं, उसके बाद थर्ड सेमेस्टर के हैं, सब ये बी फार्म के हैं और टाइमिंग अलग अलग है, पेपर आप चेक कर लीजिए। फिर उसके बाद है एम टेक थर्ड सेमेस्टर, इनके एटीन और ट्वेंटी में ही ख़त्म हो जाएंगे और पेपर का नाम यहाँ मेंशन है और टाइमिंग रहेगा आपका ग्यारह से एक, ठीक है। तो कंट्रोलर ऑफ एग्जामिनेशन की तरफ से आपके जो है एग्ज़ाम की डेट अनाउंस कर दी गई है। हेमंती नंदन बहुगुणा श्रीनगर से जो स्टूडेंट हैं तो अपनी तैयारी कर दीजिए शुरू, और भी डेट शीट अगर अनाउंस होती हैं आपकी और क्लासेस की तो वो भी आपको बता दी जाएगी HINDI MIRROR की तरफ से। HNB के जितनी भी न्यूज़ होती हैं आपके फॉर्म से रिलेटेड, चाहे आपके एग्ज़ाम से रिलेटेड, चाहे आपके रिजल्ट से रिलेटेड, सभी आपको टाइम टू टाइम दे दी जाती हैं। तो उसके लिए आपको एक छोटा सा लाइक तो बनता है और शेयर भी बनता है। अगर आपकी क्लासेस यहाँ मेंशन नहीं है और आप एच एन HNB के स्टूडेंट हैं, आपका थोड़ा सा रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि जो आपके साथ के स्टूडेंट हैं इनकी क्लासेस जो हैं वो शेयर करने से उन तक ये जानकारी पहुँचे। और एक कमेंट तो ज़रूर बनता है कि हिंद अगर आप HNB से जुड़े हैं, श्रीदेव सुमन से जुड़े हैं या फिर यू, यू ओ यू से जुड़े हैं, किसी भी यूनिवर्सिटी से आप अटैच हैं, तो तीनों यूनिवर्सिटी की आपको न्यूज़ दी जाती है। किस तरह की आपको न्यूज़ चाहिए हर किसी भी यूनिवर्सिटी से संबंधित, तो बताएं ज़रूर कमेंट बॉक्स में। और HINDI MIRROR के लिए आपको क्या करना है, एक छोटा सा तो लाइक करना ही है और सब्सक्राइब बेल आइकन हिट कर दीजिए, जिससे आपको समय समय पर नोटिफिकेशन मिलते रहे नई वीडियो के। तो बने रहिए HINDI MIRROR के साथ, अपना प्यार और साथ अपना ऐसे ही बना कर रखिए।